कोविड 19 को लेकर सरकारी आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है, जिस माध्यम से हमें ये पता चल पाता है कि कोविड कम हो रहा है या बढ़ रहा है। रोजाना जो शाम को रिपोर्ट आती है उसके मुताबिक jammu kashmir में कोविड के मामले लगातार बढ़ रहे हैं और उसके दौरान होने वाली मृत्युओं का दर भी बढ़ता जा रहा है, इसीलिए प्रशासन रिस्ट्रिक्शंस को बढ़ा रही है। हालांकि आज जिस तरह से शुक्रवार 2 बजे से लेकर सोमवार सुबह 6 बजे तक रिस्ट्रिक्शंस वीकेंड लॉकडाउन के नाम पर लोगों के लिए आयत की गई है, लेकिन पिछले करीब 2 हफ्तों से असमंजसता यही बनी हुई है कि क्या 2 बजे बंद होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। लास्ट वीक तो चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने लोगों को यह आश्वासन दे दिया कि उन्होंने डीसी jammu से बातचीत कर कर लोगों को कुछ रिलैक्सेशन दे दी है और पिछले शुक्रवार को बाजार बंद नहीं हुए, लेकिन आज जिस तरह से फिर से 2 बजे ये रिस्ट्रिक्शंस लगनी है और लोगों के लिए असमंजसता बनी हुई है कि क्या 2 बजे बाजार बंद होगा या नहीं होगा। आपको बता दें कि जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स का जो पक्ष है उनका ये, उनका ये कहना है कि उन्होंने चीफ सेक्रेटरी से इस विषय को लेकर बातचीत की है और उन्होंने अपील की है कि कम से कम यदि शनिवार या रविवार को दुकानें बंद होती हैं तो उसके बनिस्बत शुक्रवार को कम से कम फुल डे जो है वो व्यापारियों को देना चाहिए ताकि उनके घर बसर चल सके, उनके बिजनेस जो है चल, चल सके। हालांकि चीफ सेक्रेटरी ने अभी इस विषय में कोई भी लिखित ऑर्डर नहीं दिया है, लेकिन चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने अपने व्यापारी वर्ग को ये अपील की है कि वह जो जिस तरह से उन्होंने चीफ सेक्रेटरी को ये अपील की है कि दुकानें आज के दिन खुली रहेंगी, ये एक अपील के जरिए या एक रिक्वेस्ट के जरिए एक गुहार जो है वो प्रशासन के आगे की गई है और व्यापारी भी आज शाम तक अपनी दुकानें खोल सकते हैं, लेकिन कंडीशनली यदि आपके बाजार में सभी तरह की गाइडलाइंस को फॉलो किया जा रहा है तो नहीं, क्योंकि अभी भी गेंद जो है वो प्रशासन के पाले में रहेगी। यदि कोई ऐसा बाजार है जहां पर रश ज़्यादा है, जैसे कि jammu शहर के पुराने कई शहर व्यस्त इलाके हैं जहां पर हमेशा से रश रहता है, आप नई बस्ती बाजार में चले जाइए वहां पर हमेशा से रश रहता है। ऐसे बाजारों में यदि 2 बजे के बाद उसी तरह का रश देखा गया और गाइडलाइंस फॉलो होती नहीं देखी गई तो प्रशासन आपके ऊपर एक्शन भी ले सकता है। तब आप ये हवाला नहीं दे सकते कि चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने ये गुहार लगाई है कि आपको बाजार खुले रहने की अनुमति है। ये अनुमति नहीं है, ये एक गुहार है और एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग प्रशासन के साथ है कि यदि कोई बाजार सभी तरह की गाइडलाइंस फॉलो करके आज का दिन पूरा दिन अपनी बाजार को खुला रखता है और सभी तरह की गाइडलाइंस को फॉलो करता है तो शायद प्रशासन उन्हें रिलैक्सेशन दे देगी। इस तरह का एक मंजर जो है वो प्रशासन और आम लोगों, व्यापारियों के बीच में बनता नजर आ रहा है आज के दिन। तो आप भी यदि अभी पूरी तरह की गाइडलाइंस फॉलो कर रहे हैं और एडमिनिस्ट्रेशन के ताउन से आप अपनी दुकानें शाम तक खोल सकते हैं, इस तरह का एक इशारा चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने जरूर दिया है, लेकिन अभी भी कोई लिखित ऑर्डर नहीं आया है। आपको बता दें कि इस तरह की वीकेंड लॉकडाउन रिस्ट्रिक्शन से इसीलिए भी चैम्बर ऑफ कॉमर्स बार बार प्रशासन से अपील कर रहा है क्योंकि हर कोई इससे प्रभावित है, न केवल व्यापारी वर्ग बल्कि अब employees भी खुलकर सामने आने शुरू हो चुके हैं, क्योंकि जब उनके पेट पर लात बजना शुरू होगी तो लाजमी है वो भी प्रशासन से अपील करेंगे। मेरे साथ बार रेस्टोरेंट्स के जो काम करने वाले employees हैं वो आज इकट्ठा हुए हैं। उनका ये ताउन था कि लगातार उनकी रोजी रोटी पर भी अब मार जो है वो पड़ती दिखाई दे रही है, जिस वजह से वो सरकार से अपील कर रहे हैं कि कुछ उनका भी सोचे, क्योंकि आप रोजगार यदि नहीं दे सकते तो उनके रोजगार को बचाने का दायित्व तो आपके पास जरूर होगा। सर, क्या क्या अपील करना चाहते हो और क्या काम करते हो, क्या सफर हो रहा है आपको रिस्ट्रिक्शंस की वजह से?
सर सफ़र कर रहे हैं हम। जैसा हम बात करें सर कि जो कोविड की रिस्ट्रिक्शंस हैं सर, जो गवर्नमेंट की गाइडलाइंस हैं उसमें सैटरडे संडे कंप्लीट लॉकडाउन रहेगा और उसके बाद जो बचे हुए दिन में हैं उसमें 25 परसेंट की गैदरिंग रेस्टोरेंट्स या होटल में रहेगी सर।
जी।
तो सर 25 परसेंट की गैदरिंग रहेगी और टाइमिंग भी 9 बजे तक की रहेगी सर।
जी।
तो आप मेरे को बताइए सर, जैसे आज का जो ऑर्डर है उसमें दो बजे बंद होना है सर सब कुछ। अगर सर कोई रेस्टोरेंट खोलता है उसको अपनी प्रिपरेशंस करने में टाइम लगता है सर, अगर वो बना के रखता है तो दो एक दो घंटे में कौन सा रेस्टोरेंट कितना नुकसान होगा सर उसका?
आपके लिए बिजनेस का पीक हॉर भी शाम को ही होता है।
जी सर, हमारा जो होटल इंडस्ट्री का जो सर बिजनेस आवर्स होते हैं as compare to breakfast and lunch, dinner में ज़्यादा 75 परसेंट बिजनेस हमारा डिनर में होता है सर। तो नौ बजे बंद कर देते हैं ये, ठीक है, नौ बजे बंद कर देते हैं, उसके बाद ये वीकेंड में लॉकडाउन भी लगा देते हैं, तो सर हम काम कब करेंगे?
अब सफर क्या हो रहा है?
सर सैटरडे संडे तो नहीं, आप फ्राइडे भी देख लो, फ्राइडे बंद है तो मतलब होटल रेस्टोरेंट बंद ही रहेंगे। तो फ्राइडे सैटरडे संडे बंद रहा तो बाकी दिन खोलने का क्या क्या मतलब है सर? ठीक है सर, बट उससे जो employees है सर, स्टाफ है, उसको इतनी दिक्कत आ रही है कि sir more than sixty percent staff जो अनएम्प्लॉयड है सर, जिनके बाहर निकाल दिया है, जिनके पास जॉब नहीं है, और जो काम कर रहे हैं वो आधी सैलरी पे फिफ्टी परसेंट पे काम कर रहे हैं।
बाहर निकाल दिया।
अगर सर मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि जो बंदे की इनकम दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार होगी, उसकी आधी इनकम काट दी जाएगी, तो वो कैसे सर्वाइव करेगा सर? शहर में रहेगा, उसकी फैमिली के एक्सपेंस हैं, रेंट है, छोटा मोटा लोन लिया होगा, बच्चों की फीस होती है, तो सर्वाइव करना बहुत मुश्किल है सर।
अच्छा, ये जो वीकेंड लॉकडाउन है उस दौरान भी आपने बंद रखनी है?
जी सर, वीकेंड लॉकडाउन तो है ही हमारे लिए सर। बाकी आप देख रहे हो वीकेंड लॉकडाउन कहाँ है सर? ऑफिस में बड़ी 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 लाइन लगी हुई है, बसेस फ्रंट टू बैक पूरी पैक रहती हैं, पार्क में रश रहता है, वहाँ पे कोई पच्चीस परसेंट नहीं देखता है सर। ये सब हमारे लिए, होटल के लिए, रेस्टोरेंट के लिए, बार के लिए, क्लब के लिए ये रिस्ट्रिक्शंस हैं। मेरे को लगता है कि जो हमारे ऊपर बैठे हुए हैं अच्छा वाला देखने के लिए, वो यहाँ तो ये सोचते हैं कि लाइक हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और मीन्स
लेकिन लेकिन प्रशासन भी अपनी दुखड़ा रो रहा है, वो कह रहा है कि केस बढ़ रहे हैं, कोई बीच का रास्ता निकाला जाना चाहिए। आपको क्या लगता है बीच का रास्ता क्या हो सकता है?
बीच का रास्ता सर यही हो सकता है कि वीकेंड लॉकडाउन ख़त्म हो जाए और जो रिस्ट्रिक्शंस हैं जैसे 25 परसेंट गैदरिंग है उस पर ध्यान दिया जाए, उस पर प्रशासन चेक कर सकता है, कहीं ऑडिट कर सकता है अपनी कि सही जो हमारी गाइडलाइन से फॉलो हो रही है या नहीं। ये तो गाइडलाइंस निकाल रही हैं सर, फॉलो हो रही है नहीं हो रही है उस पर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा। जैसे सर मैं आपको एक दिन का इंसिडेंट बताता हूँ। अभी ट्वेंटी जनवरी को लाइक रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन था सर, तो मैं सर कठुआ से, कठुआ वाली बस से आ रहा था, सतवारी में बस वो खाली है, सतवारी बोल रहे हैं कि बस आगे नहीं जाएगी, वो बस पीछे घूम गई। तो सर एक साइड आप इनकम कम कर रहे हो, दूसरा मैं वहाँ से बस से उतर के मैंने एक ऑटो वाले को पूछा कि मेरे को विक्रम चौक जाना है, तो बंदा मेरे को बोल रहा है कि डेढ़ सौ रुपया।
मैंने उससे बार्गेनिंग करके एक सौ बीस रुपया बीस रुपया मैं उसको पे कर रहा हूँ। तो इन चीज़ों को गवर्नमेंट को ध्यान देना चाहिए कि जब लोगों की इनकम नहीं है और ये जो मनमानी कर रहे हैं लोग, मतलब जितना मन करता है उतना पैसा मांग लेते हैं, तो जो मीटर लगे हुए हैं वो मीटर चलते नहीं। आप jammu में किसी को बोलोगे कि मेरे को ऑटो में वहाँ जाना है।
बिल्कुल इस तरह की हताशा, ये हताशा ही है जो अलग अलग तरह से निकल रही है, क्योंकि हताशा सिर्फ इसलिए क्यों रिस्ट्रिक्शंस लगाई जा रही हैं, रिस्ट्रिक्शंस को लेकर एक मापतोल नहीं है। हर एक सेक्शन जो है वो यही सोच रहा है कि वही प्रभावित है, जबकि दूसरी तरफ जब देखते हैं तो दूसरा सेक्शन जो है वो खुद प्रभावित है। सरकार को कोई बीच का रास्ता निकालना पड़ेगा, क्योंकि सिर्फ एक नॉन एसेंशियल्स के तरफ या सिर्फ वीकेंड लॉकडाउन लगाकर दो दिन के लिए रिस्ट्रिक्शन लगाने से शायद ये मामला हल नहीं होगा, क्योंकि यदि दो दिन लोग बाज़ारों में नहीं निकलेंगे तो मंडे को एक ही बार बूम निकलेगा, और जब वो बूम एक बार निकलेगा तो फिर से केसेस जो हैं वो वापस बढ़ सकते हैं। सबको देखना पड़ेगा, प्रशासन को, अनएम्प्लॉयमेंट को भी देखना पड़ेगा और ये भी देखना पड़ेगा कि आखिर मामले जो है वो ज़्यादा ना बढ़े। सरकार के लिए भी परेशानी का सबब है, लेकिन सरकार की ये परेशानी जब पॉलिटिकल रैलीज या बड़े-बड़े जो अदायरे हैं वहाँ पर उनकी ये परेशानी।